जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सबका Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। बहुत बार ऐसा होता है कि ssb इंटरव्यूज पे तो हमें क्लैरिटी होती है पर मेडिकल्स पे क्लैरिटी नहीं होती। तो डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर आप फौज में कमीशन अफसर के रूप में अपने आप को देखना चाहते हैं तो पहले आपको इंटरव्यू फेस करना होगा। ssb रिकमेंडेशन के बाद, यानी कि अगर आप एक रिकमेंडेड कैंडिडेट होंगे, ssb इंटरव्यूज पास कर लेंगे तो तुरंत आपका मेडिकल होगा। आज मैं बात करूंगा medical procedure after SSB interviews. Defence aspirants, मैं एज अ होल बात कर रहा हूं, मैं किसी एक पर्टिकुलर एंट्री को लेके नहीं चल रहा। मैं पूरे के पूरे ऑफिसर लेवल पे जो मेडिकल्स होता है उसके बारे में इस वीडियो में बात करूंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले पांच दिन के इंटरव्यू के बाद जो मेडिकल्स होता है ये board of service medical doctors करते हैं। आर्मी, एयरफोर्स, नेवी में मेडिकल का अपना कोर होता है। आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कोर्स के जो डॉक्टर्स होते हैं, आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज के जो डॉक्टर्स होते हैं, उनको ये काम दिया जाता है और board of service medical doctors वो ही बनते हैं। अब ये जो डॉक्टर्स होते हैं ये मेल्स एवं फीमेल्स होते हैं और फीमेल ऑफिसर्स का जो मेडिकल प्रोसेस है वो आम तौर, तौर पे फीमेल डॉक्टर्स ही कंडक्ट कराती हैं। सबसे पहले बात करते हैं टैटू के बारे में। टैटू के रिलेटेड कांस्टेंट डाउट्स बने हुए हैं। भारतीय थल सेना, वायुसेना और नौसेना को जो आदेश टैटू पॉलिसी के लिए मिले हैं वो मिले हैं dorsal side of the elbow. जी हाँ, मैंने कई वीडियोस इस पे पहले भी बनाई है। डोर्सल साइड मतलब ये हाथ का साइड, रिस्ट से लेके एल्बो के बीच में यहां पे टैटू अलाउड है डिफेंस एस्पिरेंट्स। शरीर के किसी भी अन्य जगह टैटूज अलाउड नहीं है। वहीं कई ऐसे कस्टम्स हैं, कई ऐसी कास्ट हैं, कई ऐसी ट्राइब्स हैं जहां पे बच्चे के पैदा होते ही उसके हाथ पे या कहीं शरीर के अन्य जगह पे टैटू बन जाता है। उस केस में केस टू केस बेसिस पे ट्राइब्स के लिए टैटू अलाउड है, बट बाकी किसी के लिए भी टैटू अलाउड नहीं है। टैटू के बाद चलते हैं ईयर्स पे। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ईयर्स में किसी प्रकार का कोई फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या नहीं है, इसके लिए ईयर्स का चेकअप होता है और 110 सेंटीमीटर की दूरी से हियरिंग टेस्ट होता है। 110 सेंटीमीटर की दूरी से डॉक्टर्स विस्पर करते हैं और कैंडिडेट से पूछा जाता है कि डॉक्टर्स ने क्या बोला। इससे हियरिंग टेस्ट भी हो रहा है। कहीं ना कहीं फौज में अफसर बनने जा रहे हैं, आपका मेडिकली, मेंटली एंड फिजिकली आप साउंड होने चाहिए, ठीक होने चाहिए। इसके लिए ये पूरा मेडिकल का प्रोसीजर है। याद रखें, मेडिकल्स इसलिए करा रहे हैं क्योंकि फौज को आप जैसे लोग चाहिए। मेडिकल इसलिए नहीं निकाल लगा या मेडिकल इसलिए नहीं करा रहे कि नुक्स निकालें। डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर आप में से कोई भी ये सोच के बैठा है कि मेडिकल बहुत टफ है या मेडिकल में यार बहुत छटनी होती है, तो यकीन माने मेडिकल के बाद अगर कोई प्रॉब्लम भी होती है तो आपको टेम्पररी रिजेक्शन मिलता है। पांच परसेंट केसेस में परमानेंट रिजेक्शन होता है, अदरवाइज टेम्पररी रिजेक्शन होता है। और टेम्पररी रिजेक्शन में आपको इक्कीस दिन से बयालीस दिन मिलते हैं अपने रोग को ट्रीट करने के लिए। इसलिए प्लीज कोई भी मिसकंसेप्शन, कोई भी गलत विचारधारा फौज के मेडिकल प्रोसेस के रिलेटेड मत रखिए। अल्टीमेटली फौज को आप जैसे कमीशन्ड अफसरों की जरूरत है। एक सौ पैंतीस करोड़ आज की आबादी है भारत की, उसके बावजूद आठ हज़ार अफसरों की कमी है आर्मी में, चार हज़ार अफसरों की कमी है वायुसेना में और लगभग तीन हज़ार अफसरों की कमी है नौसेना में। क्योंकि अलग-अलग इल्यूजन्स हम लोग इल्यूजन्स में रहते हैं, अलग-अलग विचारधारा बना लेते हैं मेडिकल्स के रिलेटेड। चलिए वापस आते हैं, हियरिंग टेस्ट के बाद हाइट की बात करते हैं। हाइट मेल्स के केस में ओवरऑल एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर चाहिए, वहीं फीमेल्स के केस में हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर चाहिए। डिफेंस एस्पिरेंट्स, बहुत सारी एंट्री भारतीय वायुसेना की ऐसी है जिसमें हाइट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच चाहिए, स्पेशली पायलट बनने के लिए। बट मैं जैसे कि आपसे वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोला था कि इन जनरल फौज की रिक्वायरमेंट हाइट की मेल्स के केस में एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच है और फीमेल्स के केस में एक सौ बावन सेंटीमीटर। कुछ रिलैक्सेशंस हैं, जैसे कि अगर आप Garhwal, Kumaon, north east region या गोरखा हो तो आपको पांच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन है। चलिए हाइट के कंपैरेटिव वेट, ऊपर फ्रेम पे हाइट और वेट का चार्ट बना हुआ है, किस हाइट पे क्या वेट होना चाहिए इस चार्ट में मेंशन्ड है। डिफेंस एस्पिरेंट्स प्लस माइनस टेन परसेंट चलता है। चलने का मतलब यह है कि अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आपको थोड़ा दिन का समय मिलेगा वेट कम करने के लिए। बहुत सारे केसेस Trishul Defence Academy में ही मैंने देखे जहां कैंडिडेट्स का वजन ज़्यादा था और उनको 21 से 42 दिन मिले वेट कम करने के लिए। बहुत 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 रिलैक्स होके आप इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि मेडिकल बोर्ड भी चाहता है कि आप रिकमेंड हो। अगर आप मेहनत करके रिटन क्वालिफाई कर रहे हैं, इंटरव्यू क्वालिफाई कर रहे हैं, तो मेडिकल बोर्ड का भी उपदेश ये रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स का मेडिकल बिल्कुल ठीक हो। इसके लिए जो डॉक्टर्स आपको एडवाइस देंगे वो बिल्कुल अच्छी डॉक्टर्स, अच्छे डॉक्टर्स अच्छी एडवाइस देंगे। डिफेंस एस्पिरेंट्स, मैं फौज के माहौल में रहा हूँ। फौजी doctors are one of the world's best doctors. इसलिए अगर वो कुछ भी आपके अंदर पिन पॉइंट भी कर रहे हैं तो इस उपदेश से कर रहे हैं कि आपकी ट्रेनिंग में, आपकी सर्विस में बाधा ना बने। हाइट वेट के बाद ब्लड का चेकअप होता है, जिसे ब्लड हेमोग्राम बोलते हैं। पूरा फौजी डॉक्टर्स का उपदेश यह है कि ब्लड के चेकअप से आपके वाइट ब्लड सेल्स का total count, red blood cells का total count, ESR level, haemoglobin, neutrophils, basophils, eosinophils, monocytes, HT value, MCV value, ये सारी चीजें चेक कर ली जाएं। इसलिए डिफेंस एस्पिरेंट्स, ब्लड का कंप्लीट टेस्ट होता है, ब्लड टेस्ट होता है और उसी से सारी चीजें निकाल ली जाती हैं। ब्लड टेस्ट के बाद आते हैं यूरिन टेस्ट पे। फौज के डॉक्टर्स यूरिन लेते हैं यूरिन एग्जामिनेशन करने के लिए, ये चेक करने के लिए कि यूरिनरी ट्रैक्ट में किसी प्रकार की कोई बाधा तो नहीं है। यूरिन का physical, chemical and microscopic examination होता है। डिफेंस एस्पिरेंट्स, जनरली ये फर्स्ट मॉर्निंग की यूरिन को लिया जाता है। अब बात करते हैं सबसे क्रूशियल चीज पे, आईसाइट। डिफेंस एस्पिरेंट्स, दिन भर में बीसियों व्हाट्सएप मेरे पास आते हैं ये पूछते हुए कि क्या चश्मा अलाउड है, किस प्रकार की पावर अलाउड है। यकीन माने फौज में स्पेक्टिकल्स अलाउड है, पर हाँ क्या स्पेसिफिकेशन होनी चाहिए ये समझते हैं। देखिए, एक वो कैंडिडेट जिसकी आईसाइट बिल्कुल सही है उसे बोलते हैं सिक्स बाय सिक्स। दाएं आंख बाएं आंख सिक्स बाय सिक्स इसकी आईसाइट है, मतलब बिल्कुल सही आईसाइट है। अब किसी की आईसाइट गड़बड़ है तो उसकी पावर सिक्स बाय सिक्स ना होके कुछ अलग-अलग होगी, पावर नहीं, उसका जो स्पेसिफिकेशन है वो कुछ अलग होगा। यकीन मायने सिक्स बाय सिक्स से लेके सिक्स बाय सिक्सटी तक चश्मा अलाउड है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, सिक्स बाय सिक्स से लेके सिक्स बाय सिक्सटी तक स्पेक्टिकल्स अलाउड है। अब बात करें पावर की, तो मायोपिया है तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव डाया तक अलाउड है, हाइपरमेट्रोपिया है तो प्लस थ्री पॉइंट फाइव डाया तक अलाउड है। वहीं कलर विजन की बात करें तो CP2 allowed है। डिफेंस एस्पिरेंट्स, जब आप अंडर ग्रेजुएट की एंट्री पे जा रहे हो, यानी कि CDS हुआ, FCAT हुआ, NCC स्पेशल एंट्री हुआ, TGC हुआ, इन सब में लेजिक सर्जरी या लेजर सर्जरी अलाउड है, पर शर्त ये मेडिकल से एक साल पहले तक हो चुकी हो। अगर आप स्कूल लेवल, स्कूल के बाद जाते ही फौज जाना चाहते हो, जैसे एनडीए के थ्रू, टेक्निकल एंट्री स्कीम के थ्रू, तो उस केस में किसी प्रकार की कोई भी लेजर सर्जरी अलाउड नहीं है। चश्मे वाले कैंडिडेट्स बिल्कुल इस बात को अंडरलाइन कर लें कि आप फौज में जा सकते हो, चश्मा एक बाधा नहीं बनेगा फौज में अफसर बनने के लिए, चश्मा एक बाधा नहीं बनेगा आपको यूनिफॉर्म पहनने के लिए। आईसाइट के बाद आते हैं अल्ट्रासाउंड पे। जी हाँ डिफेंस एस्पिरेंट्स, हर मेल एंड फीमेल कैंडिडेट का अल्ट्रासाउंड होता है, एब्डोमेन का एंड पेल्विक रीजन का। ये बेसिकली अल्ट्रासाउंड इसलिए किया गया है ताकि आपके इंटरनल ऑर्गन्स एंड बॉडी का एब्डोमेन का हिस्सा देख लिया जाए कि किसी प्रकार का कोई डिसऑर्डर तो नहीं। फीमेल्स का पेल्विक रीजन बहुत कुछ अल्ट्रासाउंड से चीजें क्लैरिटी हो जाती हैं, इसलिए फीमेल्स के केस में एब्डोमेन के साथ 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 पेल्विक रीजन का भी अल्ट्रासाउंड होता है। एक बार अल्ट्रासाउंड खत्म हो गया, उसके बाद ये चेक किया जाता है कि आप फ्लैट फुट हैं या नहीं है। फ्लैट फुट आर्मी में अलाउड है, लेकिन भारतीय वायुसेना और भारतीय नौसेना में फ्लैट फुट बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। फ्लैट फुट के बाद चेक होती है knock knees. Defence aspirants, knock knees पे हमेशा बहुत डाउट्स बने रहते हैं। नॉक नीज बेसिकली जब आपकी दोनों घुटनों को जोड़ा जाता है तो थाइस के बीच से एक स्केल निकल जाता है कि नहीं निकल सकता, ये नॉक नीज में पता चलता है। नॉक नी जिसकी होती है उसको दौड़ने के दौरान, ट्रेनिंग के दौरान, फिजिकल एक्सरसाइज के दौरान दर्द होता है, घुटनों में दिक्कत होती है और वो एक्सरसाइज नहीं कर पाता। इसलिए ये नॉक नी का प्रोसेस फौज ने रखा है और यकीन माने नॉक नी के बहुत सॉल्यूशंस भी हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये था एक ब्रीफ स्नैपशॉट क्या-क्या टेस्ट होते हैं मेडिकल्स में। अब मैं डिटेल्ड वीडियो मेडिकल बॉयज की अलग और फीमेल कैंडिडेट्स की अलग बनाऊंगा, बने रहिएगा इसी चैनल के साथ। डिफेंस एस्पिरेंट्स, मेडिकल के संबंधित अगर आपके कोई डाउट्स हैं, कुछ क्लैरिटी चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, मैं स्वयं उनके आंसर्स दूंगा। इंतजार रहेगा आपके फीडबैक का, इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों तक जरूर शेयर करें ताकि जितना ज्ञान बटेगा उतना ज्ञान बढ़ेगा। Thank you, जय हिंद।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.